सो यू वोट्सप गाइस कैसे हैं आपसे भी लोग विल्कम बैक टू अनौद और वीडियो कौन ही लोग कहां से आते ही सो मैं आज लेकर आगया हूँ आप सब के लिए नियू समपी सो गाइस अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चाहँ को सब्सक्राइब कर दो यार क्योंकि सब्सक्राइब बहुत कम बंदे करते हैं यार प्लीस करते हो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं सो अब पढ़ते हैं वीडियो की तरफ सो गाइस आप सब रिस्पॉन पॉइंट पर रिस्पॉन हो जाओगे एंड रिस्पॉन होने के बाद एंड मैं आपको घर दिखाता हूँ कि हमारे संपी में कितना डेवलप्मेंट हो चुका है सो यह देखो यह हमारे एक मेंबर का ही घर है सो यह घर बहुत यूनीक लगता है मुझहें सो इसलिए मैं बार-बार इसी के पास आता हूं ओके सो यह दूसरा घर है जो कि हमारे संपी मेंबर्स नहीं बनाया है चलो मैं आपको चल द gent pixel गर है एंड इसमें भी एंड यह वाला घर मुझे बहुत ही प्यारा लगता है पर इसका रूफ अभी कंप्लीट नहीं वाए तो हमारे मेंबर्स खेलेंगे तो इसका भी रूफ कंप्लीट कर देंगे सो अब आगे बढ़ते हैं आपने तो इदर देखी लिया था कि यहां पर एक एक एकसपी फार्म है जो इसमें स्पॉनर लगा है इस तरफ एक पेपर फार्म है और सामने सागर संपी आपको दिखी रहा है सो हां तो गाइस अब यह देखिए यह है मुगैंबो का कासल जो की अ सब्सक्राइब करते हैं जो उपर ब्लॉसम के भी लगे हुए हैं फ्लावर्स सो यह है हमारा संपी मेंबर्स रूम आप इससे बाहर निकलते हैं आपको नेक्स्ट घर दिखाते हैं और यह देखो यह भी घर है जो की मुझे सुन्दर लगता है देखने में और इस सी दिस का देख लो यह गर है यह दूसरा गर है जो की बहुत प्यारा लगता है यार फार्म के साथ दोनों गर है यह हमारे सब्सक्राइब क्या बनाए है फॉंटेन मॉन चोटा जैसा सो इसे रहने देते हैं आगे बरते हैं सो अब यह कहोगा कि इसमें सागर भाई आपने यह क्या कर रहे हैं यहां पर ओके सो अब मैं यह भी बता देता हूं कि हमारे संपी में ट्वेंटी मेंबर्स एक साथ खेल रहे थे सुसी का यहां पर सेलीब्रेशन हम लोग दिये थे अगर आपको देखना है तो लाइव स्ट्रीम में देखने ना और यह जिनका भी घर है यह पूरा सामराजी बना लिया है लग रहा है यार क्योंकि इसके अंदर आपको सभी देखने को मिल जाएगा सिसा के अंदर मदक्ख ऐसं तरब देखो के तो इस तरब भी एक लास का वार यहास बन रहा है जो कि अभी तछ नहीं हुआ है जो कि जल्द ही कंप्लीट हो झाएगा ये इ और विलेजर से जिसके लिए बैट भी है और आप यहां पर देख लो कि यहां पर बहुत सारे लोगर ट्री फार्म भी किये हैं तो यह है एलार सक्षम का घर जो कि मुझे बहुत संदर लगता है देखने में इसके उपर फार्म भी है गाइस अगना आञेन लिए थाला है यह को देखने को मिल लगा है जिसके नचे स्लेपश लगा कर रखा है ताकि आयरन गॉल में नीचे इसपाँड नहाएज वर दिखाइज दिया था और यह वाला घर फार थोड़ा निव है ओके सो ये वाला घर तो मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाए दिया था ये वाला घर भी मैंने दिखा दिया था ये वाला घर थोड़ा निव है इस घर में मैं आपको जाकर एक बार चेक करवा देता हूं कि ये घर कैसा है इस घर के अंदर जाओंगा यह घर भी अभी complete नहीं है यह घर भी अभी pending में है एक घर जो बसता है लास्ट घर जो की यह घर है यह घर भी अभी थोड़ा सा complete नहीं हुआ है जो की हो जाएगा कुछ दिन के बाद आज की वीडियो में इतना ही अगर आप इस चैनल पढ़ने हों तो चाहँ को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रस कर देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तेक दिन्या थैंक्स वाचिंग और बाइब